अभी हमने टेंथ क्लास में लेसन नंबर दो, अम्ल क्षारक तथा लवण का जो अध्ययन किया है, उसमें अम्ल के बारे में कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश की है। उसमें चाहे अम्ल की डेफिनेशन हो, अम्ल के प्रकार हों, अम्ल के भौतिक गुण हो, अम्लों के रासायनिक गुण हो, अम्लों के उपयोग। इसी प्रकार दूसरा पॉइंट आता है क्षारक, बेसिस। बेस मीन्स क्षारक। क्षारीय पदार्थ किसे कहते हैं? तो सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी हो जाता है कि क्षारक पदार्थ होते क्या हैं। जिस प्रकार अम्ल की अपनी एक डेफिनेशन होती है, परिभाषा होती है, ऐसे ही क्षारक को हम कैसे पहचानेंगे? तो आप समझ सकते हैं, क्षारक जो हैं ये लाल पेपर को, लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं, अम्ल से एकदम विपरीत। वो नीले लिटमस को लाल करता है और क्षार जो है लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है और इसका टेस्ट जो है कड़वा होता है। जैसे अम्ल का टेस्ट खट्टा होता है तो इसका जो टेस्ट है वो कड़वा होता है। इनको हम इस तरीके से, जैसे साबुन जैसे जो पदार्थ हैं वो क्षारक पदार्थों की श्रेणी में आते हैं, बेस होते हैं। जैसे हम आसानी से इनको साबुन से समझ समझ सकते हैं कि साबुन जैसे जो पदार्थ हैं ये सभी जो हैं बेस में आते हैं, क्षारक पदार्थों में आते हैं। तो इसकी डेफिनेशन आप दोबारा फिर समझ सकते हैं। वे पदार्थ जो लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं और जिनका टेस्ट जो है कड़वा होता है, तीक्ष्ण होता है, ऐसे पदार्थों को हम क्षारक पदार्थ कहते हैं। और उदाहरण के लिए जैसे साबुन युक्त जितने भी पदार्थ हैं वो सब इसी श्रेणी में आते हैं। जिस प्रकार अम्ल में जो है हाइड्रोजन आयन आयनित होता है, वियोजित होता है, इसी प्रकार क्षार में से जो है क्षारक पदार्थों से hydroxide hydroxide ion, OH ion, hydroxide ion बाहर निकलता है। ये भी बात एक समझने की है कि क्षारक में से क्षारक जो हैं हाइड्रोजन हाइड्रोक्साइड आयन को आयनित करते हैं या वियोजित करते हैं। अम्ल से हाइड्रोजन आयन निकलता है, मुक्त होता है, और बेस से अर्थात क्षारक से हाइड्रोक्साइड आयन OH आयन बाहर निकलते हैं। तो ऐसे पदार्थों को भी हम क्षारक पदार्थ या बेस कहते हैं। उसी प्रकार क्षारक कितने प्रकार के होते हैं? टाइप्स ऑफ बेस दो प्रकार के होते हैं, प्रबल एक दुर्बल। प्रबल क्षारक, दुर्बल क्षारक। प्रबल क्षारक में आता है strong base, weak base. Strong base में जिसमें हाइड्रोक्साइड आयन पूर्ण रूप से वियोजित हो जाता हो, निकल जाता हो, उस प्रकार के आयनों को हम प्रबल क्षारक कहते हैं। वे क्षारक जो हाइड्रोक्साइड आयन को पूर्ण रूप से वियोजित कर देते हैं, अलग कर देते हैं, तो इस प्रकार के आयनों को हम प्रबल क्षारक कहते हैं। उसी तरह दुर्बल क्षारक वे पदार्थ जो हाइड्रोक्साइड आयन को पूर्ण रूप से वियोजित नहीं करते, पूर्ण रूप से अलग नहीं कर पाते, पूर्ण रूप से आयनित नहीं कर पाते, पूर्ण रूप से वियोजित नहीं कर पाते, ऐसे पदार्थों को हम वीक बेस अर्थात दुर्बल क्षारक पदार्थ कहते हैं। जैसे ए एल ओ एच का whole twice N H four O H, aluminium hydroxide और अमोनियम हाइड्रोक्साइड। एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड का को अगर हम देखते हैं तो एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड जो है एल्युमिनियम बनाता है और ओ एच आयन बाहर निकलता है। तो इसमें ओ एच जो है कंप्लीट रूप से अलग नहीं होता, वियोजित नहीं होता, इसलिए इनको दुर्बल क्षारक की श्रेणी में रखा गया। उधर अगर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को देखते हैं के ओ एच, जिसकी स्थिति कैसी है, के ओ एच एक्वस है, ये पोटेशियम आयन और हाइड्रोक्साइड आयन पूर्ण रूप से अलग कर देता है हाइड्रोक्साइड आयन को, तो इनको हम प्रबल क्षारक स्ट्रॉन्ग बेस कहते हैं। और जो हाइड्रोक्साइड आयन को पूर्ण रूप से वियोजित नहीं कर पाते, आयनित नहीं कर पाते, पृथक नहीं कर पाते, फ्री नहीं कर पाते, मुक्त नहीं कर पाते, उनको हम वीक बेस कहते हैं, अर्थात दुर्बल क्षारक की श्रेणी में उनको रखा जाता है। क्षारकों के भौतिक गुण, कि इनके भौतिक गुण क्या हैं, जैसा कि आप इसकी डेफिनेशन में समझ सक समझ गए हैं कि इनका टेस्ट जो है तीखा होता है, कड़वे होते हैं। टेस्ट में लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं। स्पर्श करने का अगर क्षारक पदार्थ को स्पर्श किया जाता है तो उसमें एक चिकनाहट होती है, जैसे साबुन के अंदर पाई जाती है, साबुन की तरह ये चिकने होते हैं। नंबर चार जो है, इनकी प्रवृत्ति भी संक्षारक होती है, प्रबल अम्लों की तुलना थोड़ी अम्लों की तुलना से कम होती है। संक्षारक का मतलब अगर ये किसी कपड़े पर, कागज़ पर, लकड़ी पर या किसी ऐसी अन्य चीज़ पर डाल दिए जाते हैं तो ये उसको नुकसान पहुंचा दें, स्किन पर डाल दिए जाते हैं तो ये उसको नुकसान पहुंचा देते हैं या उसको नष्ट कर देते हैं, किंतु इतना नष्ट नहीं कर पाते जितना कि एसिड करते हैं, अम्ल करते हैं, उससे इनकी प्रवृत्ति थोड़ी हल्की होती है। तो ये इसके भौतिक गुण हैं। दोबारा आप समझ सकते हैं, टेस्ट इनका कड़वा होता है, तीक्ष्ण टेस्ट के होते हैं, लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं, स्पर्श करने पर इनमें जो है चिकनाई जैसा महसूस होता है जैसा हम साबुन के अंदर देखते हैं, और इनकी प्रवृत्ति भी अम्लों की तरह संक्षारक प्रवृत्ति होती है कि ये अगर स्किन पर, कपड़े पर, कागज़ पर, लकड़ी पर डाल दिए जाते हैं तो ये उनको नुकसान पहुंचा देते हैं, किंतु अम्लों की अपेक्षा कम नुकसान पहुंचाते हैं। तो ये इनके भौतिक गुण हैं।
ऐसा भी हो सकता है बच्चों, ज़रा इधर ध्यान दीजिए कि आपके पास किसी और राइटर की बुक हो तो उससे आप बिल्कुल भी परेशान ना हों। टॉपिक सभी में एक जैसे हैं, हेडिंग सभी में एक जैसे हैं, लैंग्वेज थोड़ी चेंज हो सकती है, किंतु जब आपकी क्लास के अंदर उपस्थिति होगी तब आपकी फेयर कॉपी बनवाई जाएगी, तो उसमें आपको सही ढंग से सिस्टम से कंप्लीट कराया जाएगा। किंतु अब जब तक ऑनलाइन क्लासें चली हुई हैं तब तक आप जो हैं अपनी बुक को साथ पढ़ते रहें और वीडियो के साथ साथ उसको अपनी बुक्स को भी देखते रहें। किंतु लैंग्वेज अलग हो सकती है, किंतु सभी के जो ये पॉइंट होते हैं ये सब एक जैसे हैं। इसमें आप बिल्कुल हतोत्साहित ना हो कि भाई हम किसी और पुस्तक बुक से पढ़ा रहे हैं, आपके पास कोई और बुक है, ऐसा बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। किंतु फिर भी अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो आप उसका फीडबैक दें, उसको बताएँ। जिस प्रकार आपने अब आगे बढ़ते हैं, जिस प्रकार आपने जो है अम्लों के रासायनिक गुण का अध्ययन किया है, उसी प्रकार क्षारकों के रासायनिक गुण, केमिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ बेसिस, अर्थात क्षारक के रासायनिक गुण क्या हैं। अम्लों के रासायनिक गुण याद कर पढ़ते समय आपने देखा होगा कि तीन गुण हमने उसमें पढ़े हैं। नंबर एक, धातुओं से क्रिया। नंबर एक, धातुओं से क्रिया, धातु ऑक्साइडों से क्रिया और धातु कार्बोनेट से क्रिया। ये इनके तीन आपने अम्लों के रासायनिक गुण पढ़े हैं। इसी प्रकार इनके हैं, नंबर एक है धातुओं के साथ क्रिया। जब प्रबल क्षारक या प्रबल पदार्थ क्षारक, कोई भी क्षारक धातुओं से क्रिया करता है, धातु आप जानते हैं कि जैसे जिंक है, एल्युमिनियम है, नाइट्रो एल्युमिनियम है, हाइड्रो कैल्शियम है, जिंक है, सोडियम है, ये सब जो है धातुओं में आते हैं। तो जब जेड एन किसी भी बेस से क्रिया करता है, धातु से क्रिया करता, जब धातु क्षारक से क्रिया करती है तो लवण बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। नंबर एक पहचान है। तो जेड एन जो जिंक है ये धातु है और एन ए ओ एच क्या है, ये बेस, बेस है, क्षारक है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड, जब जिंक सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्रिया करता है तो ये सोडियम जिंकेट और एच टू गैस बाहर निकलती है। Sodium zincate N A two Z N O aqueous है और एच टू गैस है। ये मैंने आपको पहले बता दिया, फिर मैं एक बार रिवाइज कर रहा हूँ कि एक ऐसी अपनी रफ कॉपी पर लिस्ट बनाते रहें जिससे जितने भी यौगिकों के नाम आते हैं उनको आप उसमें जो हैं करते रहेंगे, लिखते रहेंगे, जिससे इनको आपको आगे जो लेसन आएंगे उनको समझने में, करने में कोई परेशानी आपके पास सामने नहीं आएगी। किंतु अगर जब आप जो है ना तो बेस में अंतर कर पहचान सकते हैं, ना आप धातुओं के बारे में जानकारी कर सकते हैं, ना एसिड की आपको पहचान है, ना साल्ट्स की पहचान है, तो फिर साइंस को पढ़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसलिए इनकी लिस्ट साथ साथ बनाते चलें और आप जो है उनको साथ साथ नोट करते रहें। जैसे मैंने बताया कि धातु है Z N, Z N zinc का सूत्र क्या है, जेड एन, तो आप उसे तुरंत अलग लिस्ट में नोट कर लें। आगे हम चले हैं, यौगिक है सोडियम हाइड्रोक्साइड, वैसे तो बेस है किंतु यौगिक की उसमें आता है श्रेणी में N A O H. Sodium zincate है N A two Z N O, तुरंत लिख सकते हैं। हाइड्रोजन का सूत्र है एच टू। ऐसे भी आप जो है लिस्ट अपनी साथ साथ तैयार कर सकते हैं। तो धातुओं के साथ क्रिया करने पे जब कोई बेस धातु के साथ क्रिया करता है तो साल्ट्स बनाते हैं, लवण बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस निकलती है। तो इस प्रकार से अधात्विक ऑक्साइड के साथ भी ये क्रिया करते हैं, अधात्विक ऑक्साइड के साथ क्रिया भी क्रिया करते हैं और अधात्विक ऑक्साइड के साथ क्रिया करके लवण और जल बनाते हैं। क्या बनाते हैं? लवण और जल बनाते हैं। यह अभिक्रिया अधातु के ऑक्साइडों की अम्लीय प्रकृति को सिद्ध करती है। इसका मतलब ये है कि इनमें भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत अम्ल का गुण होता है। जैसे सी ओ टू, ये क्या है? ये अधातु ऑक्साइड है। क्या है ये? अधातु ऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड। किसके साथ अभिक्रिया करता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसको बुझा हुआ चूना भी कहते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्रिया करता है, कैल्शियम कार्बोनेट बनाते हैं सी ए सी ओ थ्री और एच टू ओ के रूप, जल जो है एच टू ओ जल बनाते हैं, एच टू ओ का निर्माण करते हैं, लिक्विड बनाते हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अधात्विक ऑक्साइड के साथ भी कोई बेस अभिक्रिया करके कार्बोनेट अर्थात लवण बनाता है और जल का निर्माण करता है। तो नंबर दो इसका आ जाएगा, अधात्विक ऑक्साइडों के साथ भी ये अभिक्रिया कर सकता है। नंबर तीन आता है कि क्षारक अम्लों से अभिक्रिया करके उनके प्रभाव को नष्ट कर देते हैं। अर्थात जो बे, बेस हैं, क्षारक पदार्थ हैं, अगर वो किसी अम्ल के साथ अभिक्रिया करते हैं तो वे उस अम्लीय पदार्थ को के प्रभाव को नष्ट कर देते हैं। उदाहरण के लिए हम क्या समझ सकते हैं, ए एल ओ एच का whole thrice plus H two S O four. देखिए ये जो है बेस है, ये एसिड है, अम्ल है, H two S O four अम्ल है और एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड क्या है, ये एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड जो है बेस है और सल्फ्यूरिक अम्ल इसका एसिड है, अम्ल है, दोनों अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं, एल्युमिनियम सल्फेट बनाते हैं, A L two S O four का whole thrice plus six H two O और जल का निर्माण करते हैं। तो इसको ऐसे समझा जा सकता है कि अगर बेस और क्षार अभिक्रिया करते हैं तो वे अम्लीय पदार्थों के जो प्रभाव है उसको नष्ट कर देते हैं और जल का निर्माण करते हैं। नंबर चार पॉइंट आता है कि जो प्रबल क्षारक हैं जल में विलय करने पूर्णतः आयनित होकर हाइड्रोक्साइड आयन प्रदान करते हैं। हाइड्रोक्सन, हाइड्रोक्साइड आयन अर्थात ओ एच आयन बाहर निकालते हैं। जल से भी अभिक्रिया कर सकते हैं। N H four O H ammonium hydroxide, ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड है। अमोनियम हाइड्रोक्साइड जो जल के साथ अभिक्रिया करता है तो अमोनियम आयन बनता है और हाइड्रोक्साइड आयन फ्री होता है, निकलता है। अर्थात N H four O H plus H two O, N H four plus O H, hydroxide ion, hydroxide ion बाहर निकलते हैं। नंबर पाँच, क्षारक जो है गर्म करने पर क्षारक जैसे magnesium hydroxide M G O H का होल ट्वाइस, ये बेस है, क्षारक पदार्थ है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को अगर गर्म किया जाता है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है और जल का निर्माण होता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड एम जी ओ और जल का निर्माण करते हैं। अर्थात जब किसी बेस पदार्थ को, बेस को गर्म किया जाता है, क्षारीय यौगिक को गर्म किया जाता है तो क्षारीय ऑक्साइड बनाता है और जल का निर्माण करते हैं। इस प्रकार हम जो हैं क्षारकों के रासायनिक गुण जो पाँच स्टेप में आपने कंप्लीट किए हैं आसानी से समझ समझ सकते हैं। और कई बार इसमें ऐसा होता है बच्चों कि अगर एक बार के समझने से नहीं बात बन पा रही है तो आप उसको दोबारा वीडियो को चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। अब तीसरा पॉइंट आगे बढ़ते हैं हम, क्षारकों के उपयोग। जिस तरीके से आपने अम्ल के उपयोगों का अध्ययन किया था इसी प्रकार से क्षारकों के उपयोग हैं। क्षारकों के मुख्य उपयोग निम्नलिखित हैं। एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड, चाहे उसमें एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। जिसमें ओ एच आयन है समझ लीजिए वो बेस है, जिसमें ओ एच आयन जुड़ा हुआ है। ए एल ओ एच का होल थ्राइस, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड, ये लिस्टेड करने होंगे आपको सभी नाम। एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड लिस्ट में तुरंत लिख लीजिए, फिर कहीं ऐसा हो सकता है कि अगले लेसन में आपको ना मिल पाए, तो इनकी लिस्ट साथ साथ आप बनाइए। ये लिस्ट मैं स्कूल खुलते ही सबसे पहले चेक करूँगा कि लिस्ट आपने बनाई है या नहीं बनाई है। Aluminium hydroxide A L O H का whole thrice, ammonium hydroxide N H four O H, potassium hydroxide N A O H, calcium hydroxide C A O H का होल थ्राइस। इनके उपयोग हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं? वस्त्रों में, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड का जो प्रयोग है वस्त्र उद्योग में किया जाता है। अमोनियम हाइड्रोक्साइड का हम जो है एक क्लीनिजिंग एजेंट के रूप में या अमोनियम, अमोनिया अम्ल, अमोनिया लवण बनाने में भी इसका प्रयोग किया जा सकता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड है NaOH सबसे ज़्यादा हम धावन सोडा जो अपना वॉशिंग पाउडर आता है या साबुन बनाने में इसका उपयोग किया जा सकता है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग हम जो हैं चमड़ा उद्योग में, जो हमारा खारा जल होता है, पीने योग्य जो जल नहीं होता उसको मीठा जल बनाने में भी हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग कर सकते हैं। ब्लीचिंग पाउडर बनाने में कर में जो है इन सभी का उपयोग किया जा सकता है। टूथ ब्रुश जो टूथपेस्ट बनते हैं, जितने भी टूथपेस्ट हैं सभी में हम जो हैं ये इस प्रकार के क्षारकों का उपयोग किया जाता है। तो इस तरीके से क्षारक भी हमारे लिए, जैसे एसिड हमारे लिए बेहद ज़रूरी हैं, तो क्षारीय पदार्थ भी हमारे लिए बेहद ज़रूरी हैं, जिनका उपयोग हम इस तरीके से अपने जीवन में करते हैं। अभी हम जो अम्ल और क्षार का अध्ययन हमने किया है, इसमें तीन पॉइंट आपको मैंने शुरू में ही बताए थे कि जो लेसन नंबर दो है, अम्ल, क्षारक एवं लवण। अम्ल मतलब एसिड, क्षारक बेस और लवण साल्ट्स। तो जिसमें अम्ल और क्षारक के बारे में अध्ययन कर चुके हैं, चाहे उनमें इनकी परिभाषाएँ हैं या उनके प्रकार हैं, उनके भौतिक गुण हैं, रासायनिक गुण हैं या उनके उपयोग हैं। लवण के लिए जो है इसकी आगे वीडियो आपके पास भेजी जाएगी कि लवण किसे कहते हैं। जैसे शुरुआत तो मैं कर ही दूँ, अम्ल और क्षारक के बीच संयोग से जो बनते हैं उनको हम लवण कहते हैं, किंतु अभी इसकी जो है नेक्स्ट वीडियो में ही चर्चा की जाएगी। तो ये आपको जो हैं दो चीज़ आपको, दो टॉपिक आपको आज क्लियर कर दिए गए हैं, उनमें अम्ल है और क्षारक है। सभी बच्चे ध्यान देंगे। देखिए ये जो ऑनलाइन क्लासें चलाने का जो प्रयास विद्यालय की तरफ से किया जा रहा है वो इसलिए ही किया जा रहा है कि बच्चे ना कुछ करने के बजाय कुछ थोड़ा बहुत घर पर करते रहें। बड़े बच्चे हैं, समझदार हैं, सभी के यहाँ टच स्क्रीन वाले फ़ोन या एंड्रॉयड फ़ोन सभी के यहाँ उपलब्ध हैं। तो आप सब जो हैं, जो प्रयास स्कूल आपके लिए कर रहा है, आप भी इस टाइम को बेकार ना जाने दें, यूज़ करें, वीडियो को ज़रूर देखें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे प्रत्येक सब्जेक्ट की वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। वैसे तो हमने हर क्लास के बच्चों के ग्रुप अलग अलग बनाने, बना दिए हैं, किंतु कई बार जो है इस चैनल पर छोटे बच्चों के भी होमवर्क हम पहुंचा रहे हैं। जब तक उनके ग्रुप नहीं है, ग्रुप पर काम चला हुआ है, तब अगर किसी परिवार के अंदर वो बच्चे पढ़ते हैं, छोटी क्लासों में पढ़ते हैं, तो उन बच्चों को भी अपने साथ बैठा करके काम कराएं, ऐसी आपसे उम्मीद है। लॉकडाउन चला हुआ है, लॉकडाउन का पालन करें, घर पर रहें, इधर उधर किसी भी टाइम ना घूमें। अगर आप सुरक्षित रहेंगे तो आपका परिवार सुरक्षित रहेगा। ये हमारी जिम्मेदारी है एक टीचर होने के नाते कि आपको पढ़ाने के साथ साथ इस बात को भी रोज़ाना आपको बताया जाए कि इस टाइम देश एक बहुत बड़ी बीमारी से जो है गुजर रहा है, एक महामारी से होकर गुजर रहा है और बड़ी परेशानी के साथ हर व्यक्ति जो है इस बीमारी से लड़ रहा है। तो आपकी भी आपसे भी ये उम्मीद की जाती है कि आप ना अपने आप को परेशान करेंगे, ना घर वालों को परेशान करेंगे, ध्यान से रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे और अपना, अपने शरीर पर ध्यान रखेंगे, डेली नहाएंगे, इधर उधर बेफिजूल ना घूमेंगे, घर पर रहें, सुरक्षित रहें। Thank you.